हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज मैं फिर से बहुत ही कमाल के टिप्स आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो हर बार की तरह बेहद आपको पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो देखना शुरू करते हैं। स्टफिंग वाले पराठे खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं, लेकिन उनमें ये दिक्कत होती है कि थोड़े से मोटे होते हैं, इसीलिए कहीं से कच्चे रह जाते हैं और कहीं से पक जाते हैं। लेकिन जिनको एक्सपीरियंस होता है कई सालों का, वो आराम से पराठा सेक लेते हैं। लेकिन जो नया नया cooking कर रहे हैं, शुरू कर रहे हैं, उन लोग के लिए थोड़ी सी दिक्कत होती है। ऐसा क्या करें कि पराठे हम अच्छे से सेक सके? तो इसके लिए जो भी आपके पास पोटैटो मैशर हो इस टाइप्स का, उसको आप यूज करके पराठे सेक सकते हैं। इससे आपके पराठे बहुत जल्दी क्रिस्पी बनके तैयार हो जाएंगे और सभी साइड से आसानी से सिक जाते हैं। कोई भी स्टफिंग वाला पराठा हो, चाहे वो आलू का हो, गोभी का हो या कोई मूली का हो या कोई भी इस टाइप के पराठे हो, इजीली इस Hacks के थ्रू बहुत ही आसानी से सब साइड से सिक जाते हैं। तो हम हर रोज़ ही अपने घर में उबालते हैं, लेकिन करते क्या है, दूध को लेते हैं और गमला में डाल के उसको डायरेक्ट गैस पे चढ़ा देते हैं। उससे होता क्या है, तले में दूध जल जाता है और ऊपर की तरफ दूध उबल के गिरने भी लगता है। तो ये सब ना हो, इसके लिए हम क्या करेंगे, गमला के तले में थोड़ा सा पानी डाल देंगे और सारे किनारों में थोड़ा सा घी लगा देंगे। इससे क्या होगा, तले में दूध चिपकेगा नहीं और जब दूध में उबाल आएगा वो बाहर की तरफ गैस पे गिरेगा नहीं। ये टिप्स एक बार ज़रूर अपनाइएगा, फिर देखिएगा आपका दूध तले में नहीं चिपकेगा और दूध ऊपर की तरफ भी नहीं गिरेगा। लेकिन हाँ, यहाँ गैस का फ्लेम लो होना चाहिए। इस तरीके से आप दूध को उबालेंगे तो दूध बाहर बिल्कुल भी नहीं गिरेगा। अब अगला टिप है ब्रेड से रिलेटेड। जब भी हम मार्केट से ब्रेड का पैकेट ले आते हैं, यूज करने के बाद हम क्या करते हैं, इस तरीके से फोल्ड करके उसको हम फ्रिज में रख देते हैं या बाहर रख देते हैं। तो इस तरीके से क्या होता है, ब्रेड हमारा सूख जाता है और ख़राब भी बहुत जल्दी होने लगता है। अगर हम इस तरीके से नहीं रखते हैं या फिर हम उसमें रबर बैंड लगा देते हैं, लेकिन अक्सर क्या होता है, किचन में हमको जल्दी रबर बैंड मिलता नहीं है, तो उस टाइम हम क्या करें, उसके लिए अब हम क्या करेंगे, बचे हुए ब्रेड के पैकेट को लेंगे और इस तरीके से ट्विस्ट करके इसे घुमा देंगे और ऊपर के जो पैकेट हैं उसको हम नीचे की तरफ इस तरीके से पहना देंगे। इस तरीके से अगर हम ब्रेड रखेंगे फ्रिज में या बाहर कहीं भी रखेंगे तो इसमें हवा नहीं जाएगा और ब्रेड सूखेगा नहीं और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इस तरीके से हम फ्रिज में रख सकते हैं। चलिए दूसरा टिप भी देख लेते हैं, वो रोटी से रिलेटेड है। जब भी हम अक्सर रोटी बनाते हैं, क्या करते हैं, हॉट केस में ऐसे ही डायरेक्ट हम रोटी को रख देते हैं। इससे क्या होता है, पहला रोटी जो है नीचे वाला वो भीग जाता है, नहीं तो हम कोई टिश्यू पेपर या न्यूज़पेपर ऐसे बिछा के हम रख देते हैं।
अगर आप न्यूज़पेपर या टिश्यू पेपर का बचत करना चाहते हैं तो आप यहाँ कोई कपड़ा, किचन टॉवल का यूज कर सकते हैं, क्योंकि हमें न्यूज़पेपर हो या टिश्यू पेपर हो हमें बचाना चाहिए, क्योंकि पेड़ को काट के न्यूज़पेपर या टिश्यू पेपर बनाया जाता है। अगर हमारा काम ये कपड़ा से कपड़ा से हो जाए तो हम न्यूज़पेपर या टिश्यू पेपर क्यों वेस्ट करें। हमें न्यूज़पेपर को या टिश्यू पेपर को बचाना चाहिए। इससे क्या होगा, हमारा टिश्यू पेपर का बचत भी हो जाएगा और इस कपड़े को हम दोबारा वॉश करके यूज कर सकते हैं। हमें जब भी नींबू का रस निकालना होता है, हम क्या करते हैं, सबसे पहले नींबू को लेते हैं, उसको चाकू के मदद से उसको बीच से काट लेते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, हम हाथ से उसको निचोड़ कर उसका रस निकालते हैं, नहीं तो हम लेमन स्क्वीजर के हेल्प से उसका रस निकाल लेते हैं। अगर हमारे पास लेमन स्क्वीजर ना हो तो हम क्या करें, इसके लिए हमको क्या करना है, रोटी बनाते समय जो हम चिमटा का यूज करते हैं उसको लेना है। पहले तो हम नींबू के इस बीज को हटा देंगे, उसके बाद एक कोई बाउल लेंगे, उसके बाद हम चिमटा के हेल्प से नींबू का रस आसानी से निकाल के आपको दिखा रहे हैं। इस तरीके से देखिए, हम नींबू को इसमें हम फंसा लेंगे। फंसाने के बाद दोनों तरफ से हम प्रेस करेंगे तो बहुत ही इजीली नींबू का रस निकल जाएगा। आप जैसे कि देख पा रहे हैं, कोई भी मेहनत नहीं है इसमें। अगर आपके पास लेमन स्क्वीजर नहीं है तो आप इस ट्रिक्स को यूज कर सकते हैं। कई बार होता क्या है, हमको ढेर सारे नींबू का रस निकालने का ज़रूरत पड़ता है, तो हम इस चिमटा के हेल्प से नींबू का रस बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए चलते हैं दूसरे टिप्स की तरफ। दोस्तों, जब कभी भी हम मोजे लेके आते हैं मार्केट से, अक्सर हम क्या करते हैं, पैरों में मोजे पहन लेते हैं। अगर मैं आपको कहूँ कि इन्हें आप हाथों में भी पहन सकते हैं तो सुनने में थोड़ा अजीब लगेगा, लेकिन ऐसा हो सकता है। दोस्तों, कई बार क्या होता है, हमारे हाथों में बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है या कई बार हमें चोट भी लग जाता है, तो हमें अपने हाथों का सिकाई करना पड़ता है या फिर अपने हाथों पर हम बाम लगा देते हैं या कोई तेल मालिश करके उसको वैसे ही रख देते हैं ताकि हमारा दर्द कम हो जाए। लेकिन जब हम अपने हाथों को खुला छोड़ देते हैं, जिससे उसमें हवा लगती रहती है और हमारा दर्द भी कम नहीं होता है। अगर आपके पास गर्म पट्टी है तब तो ठीक है, लेकिन कई बार क्या होता है, हमारे पास गर्म पट्टी नहीं होता है, तब हम उस समय इस सॉक्स का यूज कर सकते हैं। अगर हमारे हाथों में चोट लग गई है या हाथ बहुत दर्द हो रहा है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, कोई भी बाम लेंगे, अपने हाथों पे लगा लेंगे। कई बार जब हम सर्दी के दिनों में ठंडे पानी से बर्तन को धोते हैं तो हमारा हाथ भी दर्द होने लगता है। तो इस तरीके से अगर हम बाम लगा के और उसके बाद हम सॉक्स को पहन के रखेंगे तो हमारा हाथ का दर्द काफ़ी हद तक आराम हो सकता है। तो देखिए, हम हाथ में बाम अच्छे तरीके से लगा लिए हैं। उसके बाद हम मोजा इसमें सॉक्स को पहन लेंगे इस तरीके से।
अगर आप सेकाई कर रहे हैं गर्म पानी से या कोई बाम लगा रहे हैं तो उसके बाद आप अपने हाथ पे सॉक्स ज़रूर पहन लीजिएगा। इससे आपके दर्द में काफ़ी हद तक आराम मिल सकता है। इस सॉक्स में छोटे-छोटे छेद होते हैं जिससे आपके हाथों में हवा भी आती जाती रहेगी और इसे आप रात भर के लिए भी पहन के रख सकते हैं। इससे आपको कोई दिक्कत भी नहीं होगी और आपके दर्द में काफ़ी आराम मिलेगा। कई लोग कहते हैं प्लास्टिक भी लपेट लेनी चाहिए, लेकिन उससे होता क्या है, उसमें हवा नहीं जाता है हाथ में, उससे भी दिक्कत होती है। इस सॉक्स को पहनने से हमारे हाथों में हवा आती जाती रहेगी, इससे कोई दिक्कत नहीं होगी। प्लास्टिक लपेटने से थोड़ा दिक्कत हो सकता है। या कई लोग बाम लगाने के बाद उसमें कपड़ा बांध लेते हैं तो उससे भी थोड़ा दिक्कत होता है, क्योंकि कपड़ा टाइट से हम लोग बांध लेते हैं, उसमें हवा जाता नहीं है और हाथ में और ज़्यादा दर्द होने लगता है। तो कपड़ा या प्लास्टिक से ज़्यादा अच्छा रहेगा कि हम सॉक्स को उसमें पहन लें, इससे हाथ में बहुत हद तक आराम मिल सकता है। कई बार होता क्या है, हमारे घरों में गर्म पट्टी तो रहती है लेकिन उस टाइम हमको मिलती नहीं है गर्म पट्टी, तो उस समय हम ये सॉक्स का यूज कर सकते हैं। एक बार ये यूज करके आप देखिएगा, आपको बेहद ही पसंद आएगी। फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। कमेंट करके हमको ज़रूर बताइएगा कि आपको इन सभी टिप्स में से कौन सा अच्छा लगा। लाइक शेयर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और घंटी को ज़रूर बजाइएगा आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।